DIT university Dehradun institute of technology. तो अगर आप इस कॉलेज में एडमिशन लेने की सोच रहे हो तो इस वीडियो को पूरा देखना। ये कॉलेज आपके लिए कितना वर्थ इट होने वाला है, टोटल आपका कितना खर्चा जा रहा होगा, इसके अकॉर्डिंग आपका आरओआई कितना बनता है, अगर ये सारे डाउट्स हैं तो इस वीडियो को पूरा देखना। तो देखो, एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, स्टैब्लिश हुआ 1998 में। कैंपस 125 एकड़ का है, जिसमें से 23 एकड़ में ही डेवलप हुआ है। दैट मीन्स कैंपस उतना भी बड़ा नहीं है, छोटा ही है। एफिलिएशन और एक्रेडिट है यूजीसी, एआईसीटीई, आर्किटेक्चर, फार्मेसी काउंसिल से। ए ग्रेड मिल चुका है नैक से। 2023 में इसको एनआईआरएफ में कोई रैंकिंग नहीं मिली है, लेकिन 22 में इसका 179 रैंक था। नौ अगर एकेडमिक्स ओवरव्यू देखा जाए एनआईआरएफ 2024 डेटा के अकॉर्डिंग तो बीटेक की सीट इंटेक 820 के अराउंड रहती है, ठीक है। फार्मेसी में 400 के अराउंड रहती है। Total actual student strength BTech का आप यहाँ से देख सकते हो, बीटेक प्लस बी फार्मा का। ओवरऑल ग्रेजुएटिंग रेट यहाँ का 89% है बीटेक का एंड फार्मेसी का 81% है। वही अगर हायर स्टडीज की बात की जाए तो बीटेक में 3 से 4% बच्चे जाते हैं हायर स्टडीज को एंड फार्मेसी में 15% के अराउंड। एंड अगर आप हिमालयन स्टेट में आते हो, ठीक है, तो इसका आपको बेनिफिट मिल सकता है। अब इस स्टेट में कौन कौन से स्टेट आते हैं, जम्मू एंड कश्मीर हो गया, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, तो ये सारे हैं जो आपके हिमालयन स्टेट में आते हैं। एंड ये कॉलेज आपका 25 इयर्स ओल्ड है, ठीक है। 250 प्लस फैकल्टी मेंबर्स हैं, ठीक है। 5000 प्लस यहाँ की टोटल स्टूडेंट स्ट्रेंथ आप कह सकते हो, 18,000 ग्लोबल एलुमनाई है। अब यहाँ पे आपको कौन कौन से प्रोग्राम दिखेंगे, ठीक है। देखो बीटेक के अंदर लिटरली जो भी इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है आपको यहाँ पे मिल रहा होगा। इसके अलावा बैचलर ऑफ डिजाइन है, आर्किटेक्चर है, लेटरल एंट्री भी होता है यहाँ पे, ठीक है। बीएससी नर्सिंग है, बैचलर ऑफ आर्ट्स है, साइंस है, फार्मेसी है, हेल्थ केयर है। वही पीजी में आप ये सारे कोर्सेज भी देख सकते हो। इसके अलावा पीएचडी प्रोग्राम्स भी ऑफर किए जाते हैं। नौ अगर एडमिशन की बात की जाए तो बीटेक में आपका जेई के थ्रू भी हो रहा होगा, डायरेक्ट एडमिशन भी होता है टॉप रैंकर्स का, जिसमें से आपका 10% सीट्स होता है। इसके अलावा मेरिट बेस्ड पे भी होता है, जिसमें सिर्फ आपका ट्वेल्थ मार्क्स कंसिडर किया जाता है। इसके अलावा 10% सीट्स है एनआरआई के लिए एंड स्पॉन्सर्ड के लिए, ठीक है। मतलब 20% सीट्स तो आपके यहीं से निकल गए, बाकी जो 80% सीट्स बचे, अब यहाँ पे जेई से भी हो रहा होगा एंड ट्वेल्थ से भी हो रहा होगा। इसके अलावा अलग अलग प्रोग्राम्स में ये सारे एग्जाम के स्कोर भी एक्सेप्ट किए जाते हैं। बात करें क्राइटेरिया की, ठीक है, तो टेंथ में आपका 60% होना चाहिए, ट्वेल्थ में भी 60% होना चाहिए। ये है बीटेक सीएससी का। बाकी अदर बीटेक प्रोग्राम का आप देखोगे तो 50% से 55% पे काम चल जाएगा, ठीक है। बाकी अगर किसी और यूजी पीजी प्रोग्राम्स में आप जाना चाहते हो तो उसमें 50% पे भी काम चल जाएगा। अब देखो यहाँ पे क्या है कि आप सीधा इसके वेबसाइट पे जाके भी अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पे 40% जो सीट्स है वो रिजर्व्ड है यूजी एंड पीजी प्रोग्राम्स में, ठीक है, जो हिमालयन स्टेट में आता है या फिर उत्तराखंड स्टेट में। दैट मीन्स 40% तो यहाँ हो गया, ठीक है, दस परसेंट, दस परसेंट सीट्स यहाँ हो गया, तो मतलब 60% सीट्स तो ऑलरेडी रिजर्व्ड है, बाकी 40 पे ही आपका हो रहा होगा एडमिशन। अब एक मिनट वो स्टूडेंट ध्यान देना जो भी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहता है, ठीक है, तो आप हमारे थ्रू भी जा सकते हो, हम आपको पूरी तरह से गाइड करेंगे, ठीक है। अब इसका बेनिफिट क्या हो सकता है, जैसे कि आप हमारे थ्रू जाओगे तो हम आपको आपके एकेडमिक से रिलेटेड कुछ कोर्सेज प्रोवाइड करेंगे एंड ये कोर्सेज आपको डेफिनेटली करना होता है जब आप सेकंड ईयर या फिर थर्ड ईयर में आते हो, ठीक है। बहुत स्टूडेंट को पता नहीं होता, फिर आपको पता चलता है अच्छा हमें ये कोर्सेज भी करना है, तो वो आपको हम फर्स्ट सेमेस्टर से ही प्रोवाइड कर देंगे कि आपको क्या क्या चीजें करना है ताकि आपको एक अच्छी जॉब मिल सके। एंड ये सारे कोर्सेज का worth up to three thousand rupees तक हो सकता है। एंड हमारे थ्रू अगर आप किसी प्राइवेट कॉलेज में अप्लाई करोगे तो आपको डिस्काउंटेड लिंक भी मिल जाएगा, जहां से आपके एप्लीकेशन फॉर्म पे भी कुछ डिस्काउंट मिल जाएगा। हम जो सर्टिफिकेट कोर्स प्रोवाइड करते हैं ये आपको काफी ज्यादा हेल्प करेगी आपके स्किल्स में, नॉलेज में, जिसका फायदा आपको मिलेगा आपके सीवी रिज्यूमे या फिर आपके लिंक्डइन प्रोफाइल में। ना अगर बात करें फीस स्ट्रक्चर की तो आपको 26 परसेंट स्कॉलरशिप मिल सकता है ट्यूशन फीस पे अगर आप उत्तराखंड या फिर हिमालयन स्टेट कोटा में आते हो। जैसे कि नॉर्मल बीटेक का फीस कितना है बाकी स्टेट के लिए दो लाख बारह हज़ार के अराउंड, ठीक है। ये आपका पर ईयर का फीस है। तो अब ये आपका फीस भी ट्वेंटी सिक्स परसेंट मिल जाएगा, ठीक है, स्कॉलरशिप मिल जाएगा अगर आप ये सारे स्टेट में आते हो, उत्तराखंड या फिर हिमालयन स्टेट में। सिमिलरली आप बीटेक सीएससी का भी है, ठीक है। ऐसे नॉर्मली बाकी स्टेट वालों के लिए फीस है three point two seven lakh per year का। यहाँ से आप B pharma, B C A, B A, B S C, ठीक है, B S, M B A, B S C nursing, ये सारे प्रोग्राम्स का देख सकते हो। एम बी ए का fees two point four four lakh per year का है, ठीक है। अगर आप इन सारे स्टेट कोटा में आते हो तो ट्वेंटी सिक्स परसेंट आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप मिल जाएगा। अगर बात करें hostel एंड मेस फीस की तो आपको वन पॉइंट थ्री लाख के अप्रॉक्स दस महीने के लिए लगेगा, जिसमें आपका hostel एंड मेस फीस दोनों इंक्लूड है, ठीक है। ये आपका शेयरिंग रूम्स होगा, ठीक है। बॉयज के लिए सिंगल रूम का ऑप्शन नहीं है, बट अगर आप गर्ल्स कैंडिडेट हो तो आपको सिंगल रूम का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसका फीस होगा one point four eight lakh per year का, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन फीस भी आपको एटीन थाउजेंड दस महीने के लिए लग रहा होगा, ठीक है। ये टोटल फीस है। साथ ही यहाँ पे स्कॉलरशिप्स भी अवेलेबल है, जो आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट से लेकर हंड्रेड परसेंट तक मिल सकता है ट्वेल्थ और जे के मार्क्स पे। एंड ये जो स्कॉलरशिप आपको मिलते हैं वो सिर्फ फर्स्ट ईयर के लिए मिलते हैं, ठीक है। बाकी सेकंड थर्ड ईयर के लिए आपको क्राइटेरिया मेंटेन करके चलना होता है, लाइक सीजीपीए का, ठीक है। बाकी इसके अलावा और कुछ एडिशनल स्कॉलरशिप्स है, जैसे गर्ल्स स्टूडेंट पे, सिबलिंग पे, डिफेंस पे, जिसकी स्कॉलरशिप परसेंटेज बहुत ही कम होता है, पाँच से दस परसेंट के अराउंड, ठीक है। तो ये सारे कुछ क्राइटेरिया जिसके अलावा भी आपको स्कॉलरशिप मिल सकता है। बाकी आप लोन वगैरह लेना चाहते हो तो इनका टाई अप है एसबीआई के साथ, एक्सिस के साथ, केनरा के साथ एंड पीएनबी के साथ। एंड यहाँ से आप क्लियरली देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, कि कौन से कोर्स में आपको कितना तक स्कॉलरशिप मिल सकता है। जैसे बीटेक सीएससी में ट्वेंटी फाइव परसेंट से लेकर हंड्रेड परसेंट तक मिल सकता है। सिमिलरली बीएससी का है, बीटेक इन कोर इंजीनियरिंग है, जिसमें आपको ट्वेंटी परसेंट से फोर्टी परसेंट तक ही मिल सकता है कोर ब्रांचेस में। इसके अलावा आर्किटेक्चर है, बीएससी नर्सिंग है, बीसीए है, तो इन सब कोर्सेज में आपको कितना तक स्कॉलरशिप मिल सकता है वो सारे डिटेल्स या, या फिर आपको PDF चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाना, वहाँ पे आपको PDF का लिंक मिल जाएगा जहाँ से आप डाउनलोड कर से देख सकते हो अच्छी तरीके से। बाकी अगर फाइनेंशियल रिसोर्सेज की बात की जाए, जो यूटिलाइज्ड अमाउंट होता है कॉलेज अपने ऊपर खर्च करता है एनआईआरएफ 2024 डेटा के अकॉर्डिंग, इंजीनियरिंग डेटा के अकॉर्डिंग, तो ये अमाउंट उतना भी इंप्रेसिव नहीं है। अब इसका दो रीजन हो सकता है, एक तो इसका कैंपस काफी छोटा है, ठीक है, या फिर इन्होंने पास्ट में एक अच्छी खासी अमाउंट को यूटिलाइज कर चुका है अपने एकेडमिक्स इंफ्रास्ट्रक्चर पे, जैसे लाइब्रेरी पे 55 लाख है, न्यू इक्विपमेंट से 1 करोड़ के अराउंड है, इंजीनियरिंग वर्कशॉप पे 1 लाख के अराउंड है, सैलरीज पे 35 करोड़ के अराउंड है, अदर एक्सपेंडिचर पे 42 लाख है, सेमिनार पे 10 लाख के अराउंड है, मेंटेनेंस एकेडमिक इंफ्रास्ट्रक्चर पे 49 करोड़ के अराउंड है, ठीक है। Total number of sponsored project one है, फंडिंग एजेंसीज 1 है, एंड अमाउंट अभी तक रिसीव्ड हुआ है 2.75 लाख का। नंबर ऑफ पेटेंट पब्लिश 37 है and number of patents granted 1 है। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आता है प्लेसमेंट का, ठीक है। एनआईआरएफ 2024 डेटा के अकॉर्डिंग अगर देखते हो तो प्लेसमेंट परसेंटेज बीटेक का 67% के अराउंड है, ठीक है। मीडियन सीटीसी 4.5 एलपीए टू 5.7 एलपीए के अराउंड है। वहीं फार्मेसी का मीडियन सीटीसी 3.6 एलपीए टू 4.7 एलपीए के ही अराउंड है। अब यहाँ पे क्या है कि ओवरऑल एट परसेंट का जो प्लेसमेंट है वो सेवन पॉइंट फाइव एल के ऊपर ही रहा है, ठीक है। लाइक ये जो सिक्सटी सेवन परसेंट प्लेसमेंट हुआ है इसका रेट बता रहा हूँ। ओवरऑल सेवेंटी परसेंट का जो प्लेसमेंट हुआ है वो दस एलपीए के ऊपर रहा है। इसके अलावा नौ प्रतिशत बच्चों का जो प्लेसमेंट हुआ है उसका प्लेसमेंट रेशियो कितना था, पंद्रह एलपीए से ऊपर का ही था। एंड बाकी जो छह परसेंट बच गए उसका जो प्लेसमेंट रेंज था वो ट्वेंटी एलपीए से ऊपर का था। साथ ही यहाँ की हाईएस्ट पैकेज फिफ्टी एट एलपीए के अराउंड थी and international highest package Amazon द्वारा ऑफर करी गई one point two five C R की। तो कुल मिला के आप देख सकते हो ऊपर के जो दस परसेंट के बच्चे होते हैं ना, नौ से दस परसेंट के बच्चे, उनको एक अच्छी खासी प्लेसमेंट मिल जाती है। तो उसके लिए क्या है कि आरओआई काफी अच्छा निकल के आता है, चाहे वो फीस के अकॉर्डिंग अगर आप देखते हो। बाकी जो साठ से सत्तर प्रतिशत बच्चे होते हैं, जो एवरेज आप रेशियो समझ सकते हो, उसका प्लेसमेंट सेवन पॉइंट फाइव एलपीए से ऊपर नहीं जाता है। इसका जो प्लेसमेंट का रेंज होता है वो फोर एलपीए टू आप सेवन एट तक कह सकते हो, ठीक है, इससे ऊपर नहीं जाता है। दो हज़ार तेईस में साढ़े तेरह सौ ऑफर्स मिले हैं, ठीक है। बाकी आके आप कुछ और भी हाईएस्ट पैकेज देख सकते हो, जैसे ट्वेंटी एलपीए का, थर्टी एलपीए का, ट्वेंटी वन एलपीए का। एंड इस प्लेसमेंट रेंज में अगर आप टोटल फीस देखते हो, hostel, tuition and mess का, बीटेक का ओवरऑल चार साल का फीस विदाउट स्कॉलरशिप, तो ये आपका चौदह लाख से उन्नीस लाख तक हो सकता है, डिपेंड करता है आपकी फैसिलिटीज के ऊपर एंड आप कौन सा स्ट्रीम चूज कर रहे हो। Total fees with scholarship BTech का हो सकता है five point four lakh to sixteen lakh के अराउंड। तो अगर आप सीएससी जैसे ब्रांचेस प्रीफर करते हो या उसमें से आप कोई सा भी स्पेशलाइजेशन वाला कोर्स लेते हो, डेफिनेटली आपका फीस काफी हाई जाने वाला है। तो अगर आप एक एवरेज बच्चे हो ना, तो ऐसा कॉलेज चूज करो जहां की सीट इंटेक कम हो एंड ये ट्राई करो कि वहां की सिलेक्शन क्राइटेरिया थोड़ा सा मुश्किल हो। अब ऐसा नहीं कि किसी को भी एडमिशन मिल जा रहा है, बस अपना मार्क्स सबमिट किया एडमिशन मिल गया, तो ऐसा होगा तो फिर आपका जो प्लेसमेंट का रेंज होगा three L P to five, maximum five तक जाएगा, उससे ऊपर नहीं जाएगा। एंड आपको जो भी प्लेसमेंट मिलेगी वो मास रिक्रूटर टाइप कंपनीज में ही मिलेगी। बाकी आप DIT का टॉप 25 रिक्रूटर्स देख सकते हो, इन्होंने कितनी तक प्लेसमेंट ऑफर करी है। इसके अलावा आप DIT का सेक्टर वाइज प्लेसमेंट देख सकते हो, जहां पे 68% प्लेसमेंट सिर्फ आईटी जैसे कंपनीज में हो रहा है, 15% बच्चे ही मैन्युफैक्चर जैसे कंपनीज में जा रहे हैं, बाकी 6% कंसल्टिंग में जा रहे हैं एंड मात्र 3% बच्चे ही रिसर्च फील्ड में जा रहे हैं। अगर campus life देखा जाए तो डेफिनेटली आपको एक अच्छी campus life मिलने वाली है, लेकिन यहाँ का कैंपस काफी छोटा है, लेकिन जो भी बेसिक फैसिलिटीज है वो आपको मिल रही होगी। एंड कैंपस के बाहर का भी लोकेशन काफी सही है, ठीक है, आसपास का लोकेशन जिस जगह पे है कॉलेज, तो ओवरऑल एक अच्छी एक्सपीरियंस मिल रही होगी कैंपस के अंदर। नाउ सबसे मेन सवाल आता है वाई DIT University. सबसे पहले देखो यहाँ पे अच्छी फैकल्टी मिल रही होगी, ऐसी बात नहीं है कि नहीं मिल रही होगी। इसकी एलुमनाई नेटवर्क भी काफी अच्छी है, एकेडमिक टाइअप्स है अच्छे फॉरेन यूनिवर्सिटीज के साथ, प्लेसमेंट ऑफर्स काफी अच्छी खासी आ रही है इस कॉलेज के अंदर एंड ऑब्वियसली प्लेसमेंट सबसे अच्छी है कंप्यूटर साइंस एंड आईटी जैसे ब्रांचेस की। इंफ्रास्ट्रक्चर भी आपको वेल इक्विप्ड मिल रहा होगा, ठीक है। अगर आपको अच्छी खासी स्कॉलरशिप मिल रही है तो डेफिनेटली इस कॉलेज को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। बट सबसे मेन सवाल आता है, जैसे कि आप कोर जैसे ब्रांचेस में जाना चाह रहे हो तो डेफिनेटली आपको वहाँ पे अच्छी प्लेसमेंट नहीं मिलने वाली है, बाद में जाके आपको टेक जैसे ब्रांचेस में ही जाना पड़ेगा, मतलब वापस से आपको जाके कोडिंग वगैरह करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर कोडिंग ही करना है तो सीएससी में ही जाओ डायरेक्ट, क्योंकि बाद में तो प्लेसमेंट आपको टेक सेक्टर में ही लगने वाली है। तो कोर में अगर जाना ही चाहते हो तो यूपीएस चले जाओ, इससे बेटर ऑप्शन है, फैसिलिटीज भी इससे बढ़िया मिलेगी यूपीएस में एंड फैकल्टी भी आपको सारे अच्छे नहीं मिलेंगे, कुछ फैकल्टी ही आपको अच्छे मिलेंगे, कुछ नहीं भी मिलेंगे। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपको इंटर्नशिप की अपॉर्चुनिटी उतनी भी नहीं मिलती, ठीक है। जो भी टॉप बच्चे होते हैं बस उसको मिलते हैं, उसके लिए भी आपको काफी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज उतना भी अच्छा नहीं है, ठीक है। एंड डेफिनेटली कैंपस काफी छोटा है, लेकिन लोकेशन काफी सही है। बाकी अगर आपको फीस पे कोई स्कॉलरशिप नहीं मिल रहा है तो आप इस कॉलेज को अवॉइड कर सकते हो। हाँ, लेकिन अगर आप एक ऐसा स्टूडेंट हो, ठीक है, जो मेहनत करना जानता है तो प्रीफर कर सकते हो कहीं ना कहीं, अगर आपके लिए फीस प्रॉब्लम नहीं है तो। अगर आप वीडियो यहाँ तक देख लियो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव हुआ हो। बाकी इस कॉलेज से रिलेटेड कोई भी डाउट हो कमेंट में पूछ सकते हो, एंड अगर किसी टॉपिक पे भी वीडियो चाहिए तो वो भी हमें कमेंट में बता सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।